आईए जानते हैं उम्रे के हिसाब से वजन कितना होना चाहिए अक्सर हम स्लिम होने या फैट होने के आधार पर ही टैक कर लेते हैं कि हम स्वस्त हैं या नहीं जबकि अच्छे स्वास्त की पैचान इस बात से होती है कि आपके उम्रे के हिसाब से आपका वजन कितना है के बच्चे 2 से 5 महीने के लड़कों का वजन कम से कम 6 गिलो और लड़कों का वजन 5.4 उना चाहिए 6-8 महीने के बच्चे way, 6-8 महीने के लड़के का वजन 7.8 आठ respect Пон asks 7 दिशम्दव को नचाहिया 9-11 महिने तक के बच्चे 9-11 महिने तक के लड़कों का वजन 9.2 किलो और लड़कों का वजन 8.6 किलो होना चाहिए 1-2 साल तक के बच्चे 1 साल के लड़के का वजन 10.2 किलो और लड़की का वजन 9.5 किलो होना चाहिए 2 साल की उमरे के लड़के का वजन 12.3 kg और लड़की का वजन 11.8 kg होना चाहिए 3-5 साल के बच्चे 3-4 साल के लड़कों का वजन 16.7 kg और लड़की का वजन 16 kg होना चाहिए 5 साल के उमरे के लड़कों का वजन 18.7 kg और लड़की का वजन 17.7 kg होना चाहिए 6-8 साल के बच्चे 6 साल के लड़कों का वजन 20.7 kg होना चाहिए और लड़कों का वजन 19.5 kg होना चाहिए 7 से 8 साल के उमर में लड़कों का वजन 25 kg और लड़कों का 22 kg होना चाहिए 9 से 11 साल के बच्चे 9 साल की कम रूम के लड़िकों का वजन 28.1 किलोग्राम होना और लड़िकों का वजन 28.5 होना चाहिए 10 से 11 साल की उम्रे में लड़िकों का वजन 31.4 से लेकर 32.2 किलोग्राम और लड़िकों का वजन 32.5 किलोग्राम से 37.7 किलोग्राम होना चाहिए 13 साल की उम्र में लड़कों का वजन 40.9 kg और लड़कों का वजन 44 kg होना चाहिए 14 साल के उम्र में लड़कों का वजन 47 kg जब लड़कों का वजन 48 kg होना चाहिए 15 से 18 साल के उम्र में वजन 15 से 16 साल के लड़कों का वजन 58 kg होना चाहिए 19-29 साल की उमर में वजन 19-29 साल की उमर में पुर्शों का वजन पचास से साथ साल के उम्र में वजन, पचास से साथ साल के उम्र कुर्शों का वजन 91.3 किलो जबके महिलाओं का वजन 37 किलो होना चाहिए, उमीद है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके लिए फाइदे मन भी थाबित होगी